हेलो प्यारे future doctors, very very good evening to all of you. So we are live on Unacademy NEET live daily my dear friends. Bharat का यह बेहतरीन प्लेटफॉर्म जहां पर क्वालिटी एजुकेशन आप घर बैठे एक्सेस कर पाते हैं। अनअकैडमी का नारा है अब हर घर डॉक्टर हमारा है बच्चा, राइट। सो Thermometry पर बात हो रही है लेक्चर नंबर थ्री पर। आज हमें बच्चा expantion of liquid की बात करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस यहां से पूछे जा सकते हैं अगर पेपर थोड़ा भी टफ बनाना हुआ तो। जैसा कि आप देख सकते हैं किलर विजुअलाइजेशन के साथ बात करेंगे एंड I am sure बच्चा कि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा परेशान करने वाला है। कई सारे बच्चे मैसेज करते हैं कि सर ये जो expantion of liquid है इसमें क्या एपेरेंट है, क्या सॉलिड का expantion है, क्या liquid का expantion है, वो चीज़ें कुछ समझ सी नहीं आती है सर। कंटेनर का expantion, अंदर के रखे liquid का expantion, वो सारी चीज़ें। सो उसके लिए आपका भाई आपके सामने है। आ, आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं बच्चा, और इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। एक और चीज़ यार, मुझे लग रहा है कि बहुत सालों हो गए हैं, अरसा हो गया है आप लोगों के साथ इंटरेक्ट किए हुए, राइट। चलिए खैर करते हैं चर्चा उसके आगे। Meet this top team of Unacademy NEET बच्चों जो आपको आपके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचा सकते हैं। उसके लिए बस आपको करना इतना है कि आपके राइट हैंड साइड पर आपको लाल कलर का बटन दिखाई दे रहा होगा, उसे प्रेस कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को हिट कर दीजिए, तो आप डॉक्टर सचिन कपूर सर की बेहतरीन बायोलॉजी का फायदा उठा पाएंगे, अनूप वशिष्ठ सर की जबरदस्त केमिस्ट्री को आप उपयोग में ले पाएंगे बच्चा, एंड आपको मेरे फिजिक्स के बेहतरीन फंडे मिलेंगे विद एम एस फैक्टर्स बच्चा, ठीक है जी। सो दिस साइड बच्चा Mahendra Singh, BTech gold medalist with more than 8 years of teaching experience बच्चा, and with this outstanding team Unacademy subscription. It is the path बच्चा जिस पर चलकर आप अपने ड्रीम कॉलेज को अचीव कर सकते हैं। We have already started new batches for the 2021 and 2022 बच्चा, राइट। सो आप बिल्कुल देरी नहीं करें क्योंकि यहाँ पर लाइव क्लासेस है कंट्री के टॉप एजुकेटर्स के साथ। You can chat with the educator, you can ask any query as you are you wanted to ask बच्चा। जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है वो पूछ सकते हैं। इंटरेक्टिव पोल्स का ऑप्शन वहां पर होता है, test series and their analysis है। आप यहाँ पर लाइव डाउट क्लियरिंग जो sessions हैं बच्चा उनके भी बेनिफिट्स ले सकते हैं, जो किसी भी प्रिपरेशन का सबसे अहम हिस्सा है। कंट्री के टॉप एजुकेटर्स आपको अपने एक्सपीरियंस के साथ बताएंगे कि कैसे आपको प्रोसीड करना है, किस तरह से करना है। Individual courses, batch courses, many more यहां पर चीजें हैं बच्चा, सब कुछ आपको यहां पर एक्सेस हो जाता है, अनलिमिटेड आप यहां पर एक्सेस कर पाते हैं। उसके लिए आपको करना केवल इतना सा, अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा बच्चा। इंस्टॉल करने के बाद में go to the plus section, select NEET category and then get subscription. उसके बाद में मल्टीपल ऑप्शंस हैं। सो जो गैंग है बच्चा 2021 का, I would like to suggest one year का subscription and the gang of 2022 आपको मैं सजेशन दूंगा बच्चा टू ईयर का Subscription. आप यहां पर देखिए जरा, वन ईयर का subscription is at cost of 27,000 and two year का आपको पड़ेगा बच्चा 32,400 रुपीज। मतलब आपको यहां पर 27,000 और यहां पर जो आपके पास 32,400 है बच्चा, इसमें केवल और केवल लगभग लगभग 5,000 रुपए का डिफरेंस है, only 5,000 rupees and you will get one year additional बच्चा। सो यूज करें कोड MSLIVE, अप्लाई जरूर कर देना और एंजॉय करना बच्चा। तो जो टू ईयर के Subscription चाहते हैं वो जल्दी करो, ज्यादा देरी मत करो, ठीक है जी।
चलिए बहुत बढ़िया। सो यहाँ पर one and only MSLIVE आपकी फिजिक्स को जो है लाइव करने के लिए get 10% off as well as. चलिए <clears throat> स्टार्ट करने से पहले देख लेते हैं चर्चा में कौन-कौन आ चुका है। Hello Amal, hello Aditya, hello Rupali, hello Sultana, hello Arshad, hello Anu, hello Rajat, hello Sweety Antariksh. चलिए तो काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स जुड़ गए, many more yet to come यार। काफी दिनों बाद मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं आप लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। सो खैर चलिए, बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया, राइट जी। Hello Junaid, hello Naina, hello Botany, hello Rupali, hello Anu Anu Singh, hello Sarita, hello Madhu, hello Shreya. चलिए थोड़ा और अपने दोस्तों के बीच में फैलाइए बच्चा इसको, राइट जी। तो काफी सारी चीजें जो हैं आपको मिलने लगेगी आज के सेशन में। किलर विजुअलाइजेशन के साथ पढ़ाई होने वाली बच्चा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं expansion of liquid in a container. आप लोगों ने घर पे भी किया हुआ है यार, है ना। कंटेनर के अंदर कोई भी liquid रखकर जब हम उसको गैस स्टोव के ऊपर रखते हैं और फिर उसे जब गर्म करते हैं तो वहां हमें फील नहीं होता, लेकिन आज यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि एक्चुअल में उस प्रोसेस में क्या होता है। जब आप इस तरह से किसी फ्लास्क में मान लीजिए कुछ कंटेनर आपने लिया और उसमें कोई liquid आपने डाल के जब उसको हीटअप करते हैं तो what is the procedure behind this phenomenon बच्चा, क्या होने वाला है, कैसे हम इसको पढ़ेंगे, क्या चीजें यहां पर होने वाली, ठीक है, बहुत बढ़िया, राइट, बिल्कुल। देखो आयुष लिख रहे हैं कि सर अभी प्लस पर मजा आ गया, thank you so much Ayush. तो यहां से अगर आप देखेंगे बच्चा thermal expantion, तो क्यों होता है thermal expantion? जब भी कभी किसी बॉडी को जब हम हीट अप करते हैं तो उसके जो इंटर मॉलिक्यूल्स आप यहां पर देख रहे हैं बच्चा, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, उनके बीच का बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और वो पहले जिस सिचुएशन में थे अब वो एक रैंडम मोशन करने लगते हैं, जिससे उनके बीच का जो एवरेज डिस्टेंस है बच्चा वो इंक्रीज हो जाता है। एंड that explain कि यहां पर expantion होगा बच्चा, क्योंकि मॉलिक्यूल पहले एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में थे, बिकॉज ऑफ द हीटिंग ये यहां पर क्या हो चुके बच्चा, जिगजैग मोशन करेंगे in a random direction, average separation between the molecules will increase, जिससे आपका बॉडी क्या करता है बच्चा, एक्सपांड करता है। हमने ग्राफ बनाकर, कर्व बनाकर ये चीज समझी थी, राइट जी। चलिए तो आज आप सारी चीजें वंडरफुली हम यहां पर डिस्कस करेंगे one by one with the killer visualizations. अब यहां पर दो चीजें बच्चा, एक हमारे पास liquid, एक हमारे पास सॉलिड है। Why liquid expands more but solid does not? Because अगर लिक्विड्स के केस में आप देखोगे तो with the same temperature change बच्चा, यहां पर जो बॉन्ड होता है, bond between the molecules is stronger, और यहां पर जो बॉन्ड बिटवीन द मॉलिक्यूल्स होता है comparatively as compare to solids, यहां पर बॉन्ड क्या होता है बच्चा, स्मॉलर होता है। So in case of liquid you can feel that कि यहां पर रैंडम ओरिएंटेशन, यहां पर जो रैंडम मोशन है बच्चा लिक्विड्स में वो ज्यादा है as compare to solid bodies बच्चा। That is why on expansion आपके liquid ज्यादा on heating liquid expands more but solid does not as compare to बच्चा, ठीक है, क्योंकि यहां पर आपका जो बॉन्ड है वो कम होता है, और सॉरी यहां पर आपके बॉन्ड फोर्सेस जो होते हैं बच्चा वो स्ट्रॉन्गर होते हैं और यहां पर बॉन्ड फोर्सेस आपके स्मॉलर होते हैं, राइट एवरीवन, मजा आ रहा है जी?
राइट, सो किलर विजुअलाइजेशन के साथ साथ जो है लाइक ठोकते जाना, प्यार अपना दिखाते जाना। चैट बॉक्स जो है भरा होना चाहिए बच्चा हार्ट से, फूलों से, चॉकलेट से, ठीक है। और साथ ही साथ हर एक बच्चा इसको शेयर करेगा राइट now right away, ठीक है, क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन सब तक पहुंचाना हम सबकी नैतिक जिम्मेवारी है बच्चा, तो इसे अपनी ड्यूटी समझकर फटाफट से ये कर दीजिए। अब यहां से आगे चलते हैं। What will happen when we pour some liquid. जैसे यहां पर एक फ्लास्क के अंदर हमने liquid भरा, फिर हमने रबर का एक ढक्कन लगा के हमने उसके अंदर डाल दिया एक कैलोरी, यहां पर आपने जो डाल दिया है एक ट्यूब बच्चा। तो जैसे आपने देखा कि इसमें लेवल ऑफ liquid कुछ यहां तक आपको फील हुआ, there is some level of liquid. Now अब अगर मैं इसको हीट अप करूं, ये बिफोर हीटिंग सिचुएशन है, मैंने फ्लास्क के अंदर एक एक्टिविटी कर रहे हैं बच्चा हम यहां पर, राइट। अब यहां पर क्या कर रहे हैं, we are we are pouring, we have poured some of the liquid inside the flask बच्चा। हमने ढक्कन लगाया, ढक्कन लगा के we have insert one rod over there बच्चा, ठीक है, जिसको हम कैपिलरी ट्यूब कह सकते हैं। सो उसमें लेवल ऑफ liquid आपको यहां पर ऑब्जर्व होगा कि कितना पानी चढ़ गया, तो वाटर is somewhere here बच्चा, यहां तक उसमें पानी आपको दिख रहा है। जब हम इसको हीट अप करते हैं तो क्या हो रहा है, देखो हम यहां पर हीट अप कर रहे हैं। जब आप इसको हीट अप करते हैं ना तो जो लेवल वहां था वो लेवल सडनली नीचे आ जा रहा है बेटा। देखो यहां पर ब्लू कलर आपको विजिबल हो रहा होगा, थोड़ा सा देखने में मुश्किल है लेकिन आप फील करो बच्चा। जब हम इसको हीट अप करते हैं तो what exactly happens is कि जो लेवल होता है वो पहले नीचे आता है। Now why this is so, ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसको समझने के लिए आप यहां पर ध्यान देना, ठीक है। आप यहां पर अगर ध्यान दोगे तो water level will decrease. Why this is so, because यहां पर फ्लास्क क्या करता है बच्चा, एक्सपांड हो जाएगा। अच्छा एक बात समझो, इसको ऐसे समझने की कोशिश करते हैं। जब आपने फ्लास्क को heat दी होगी तो सबसे पहले heat डायरेक्टली किसको मिलेगी, फ्लास्क को मिलेगी। जो आपने heat दिया वो डायरेक्टली फ्लास्क को मिलेगा, मतलब whatever amount of heat you supplied will be received by the container only. और वो कंटेनर उस heat को रिसीव करके एक्सपांड होगा, और जब वो एक्सपांड होगा तो उसका वॉल्यूम इंक्रीज होगा बच्चा, और जब उसका वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो level of water will decrease पहले। लेकिन उसके बाद क्या होगा, उसके बाद you are continuously supplying the heat ना, सो वो जो heat है वो कहां से आपके कंटेनर में से पास होके liquid मॉलिक्यूल्स के पास चली जाएगी, और अब liquid मॉलिक्यूल भी क्या करेंगे बच्चा, वहां पर गर्म होने लगेंगे, तो वो एक्सपांड होंगे और फिर वाटर का लेवल राइज करने लगेगा। तो जब भी कभी किसी कंटेनर में अगर आप liquid को हीट अप करते हैं तो liquid का लेवल पहले नीचे गिरता है because solid expand होता है, फिर उसके बाद में आपका liquid एक्सपांड होता है तो लेवल वापस से बढ़ने लगता है। एवरीवन यस और नो?
अंडरस्टूड? क्लियर है बच्चा? Right, so that is the simple सा फंडा जिसके बारे में आपको यहां पर देखना था। तो एक क्वेश्चन करके हम यहां पर थोड़ा सा समझ लेते हैं whatever we have discussed. So मैं यहां पर आपको टाइमर देता हूं, हालांकि मुझे पता है आप सभी लोग यहां पर प्रॉपर तरीके से आंसर करेंगे, but it is great to interact with you guys, ठीक है। तो इंटरेक्टिव यहां पर चीजें रखते हैं, फटाफट से बताएंगे कौन कौन आंसर देता है। A liquid is filled in a flask up to a certain point. When the flask is heated, the level of liquid, जब हमने फ्लास्क के अंदर पानी को भर के फ्लास्क को गर्म किया तो लेवल ऑफ liquid के साथ क्या होने वाला है? Come on, come on Priya, Vidushi, Mauli, Rupali, Shwet Antariksh, Sarita, Keshav, Junaid, Shrishti, Anushah, सबका आंसर आना चाहिए बच्चा, राइट जी, सबका आंसर आना चाहिए फटाफट फटाफट फटाफट। और लाइक्स जो है बढ़ते रहने चाहिए यार, लाइक्स बढ़ते रहने चाहिए, right. So I got the answer from doctor Harish, right ji, doctor Harish आप बोल रहे हैं तो एक बार आप चेक करें बच्चा। तनु बोल रही है करेक्ट आंसर, तनु बोल रही है करेक्ट आंसर, कृष्णा का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, विक्रम का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, राइट जी, मीनाक्षी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, Keshav you also give the correct answer, right जी, अब आपने करेक्ट कर लिया doctor Harish, good job, good job guys. तो सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है। एक्चुअल में क्वेश्चन के पीछे कहानी क्या थी यार, अभी अभी ताजा ताजा हमने कॉन्सेप्ट सीखा कि जब हम किसी भी कंटेनर के अंदर liquid को रखते हैं और जब हम उस कंटेनर को हीट अप करते हैं तो पहले कंटेनर एक्सपैंड होगा, फिर उसके अंदर रखा हुआ liquid एक्सपैंड होगा, जिससे पहले लेवल गिरता है और फिर बाद में लेवल राइज करता है। सो करेक्ट ऑप्शन यहां पर क्या हो जाएगा बच्चा, first it will falls and then rises बच्चा। तो correct option is option number B. Questions के साथ चीजों को समझना always it is very very easier बच्चा, राइट। अब आगे और बात करते हैं, तो सॉल्यूशन का जो है पर्टिकुलर एक्सप्लेनेशन भी लिखा हुआ है। नाउ एक एक्टिविटी करते हैं। We have taken some of the liquids बच्चा यहां पर, ठीक है, अलग अलग सेम साइजेस के हमने यहां पर फ्लास्क लिए जिसमें अलग अलग लिक्विड्स हम यहां पर पोर कर रहे हैं। पहले वाले फ्लास्क में वी आर पोरिंग वाटर, दूसरे में वाले में वी आर पोरिंग बच्चा ईथर, तीसरे वाले में we are pouring benzene and last वाले में वी आर पोरिंग एथेनॉल. चार अलग अलग फ्लास्क हमने लिए और चारों अलग अलग फ्लास्क में हमने चार अलग अलग लिक्विड्स फिल कर दिए बच्चा। अब इन चारों अलग अलग लिक्विड्स को फिल करने के बाद हम क्या करेंगे, तो आप नीचे देख रहे हो, नीचे हमारे पास यहां पर गैस पाइप कनेक्टेड है। तो ये जो गैस पाइप है, ये गैस पाइप यहां पर क्या करेंगे बच्चा, they will provide some of the heat to this container, और उस कंटेनर में पानी है बच्चा, वो पानी के चलते यहां पर वाटर, ईथर, बेंजीन और एथेनॉल के पास heat ट्रांसफर होगा। इस एक्टिविटी से हम क्या सीखने वाले हैं, इस एक्टिविटी से हम सीखने वाले हैं कि अगर अलग-अलग लिक्विड्स को आप हीट अप करते हैं तो क्या हर liquid सेम एक्सपांड होगा या अलग-अलग liquid का expansion अलग-अलग होगा सेम temperature चेंज पर। तो आकर चलिए देखते हैं जरा। जब हमने हीट अप देना स्टार्ट किया बच्चा नीचे से, you can feel that, मैंने कहा था ना हर एक चीज क्लियर विजुअलाइजेशन से, यू कैन फील दैट बच्चा जब हम इसको हीट अप कर रहे हैं समथिंग is happened. पहले लेवल नीचे आया, अब यहां पर लेवल क्या करेगा बच्चा, ऊपर जाएगा, लेवल will go up बच्चा, ठीक है। देखो यहां पर आपको फील हो रहा होगा, ठीक है, वाटर यहां रुक गया, ईथर सबसे ऊपर गया, बेंजीन उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम नीचे, थोड़ा कम ऊपर है, और आपका एथेनॉल उससे थोड़ा सा कम है। सबसे ज्यादा expantion किसका हुआ बच्चा? सबसे ज्यादा expantion हो रहा है ईथर का, उसके बाद बेंजीन का, उसके बाद एथेनॉल का। सबसे कम expantion किसका है? आपके वाटर का है। सो द फंडा इज अलग अलग liquid सेम temperature चेंज पर अलग अलग expantion शो कर रहे हैं। दैट मींस इनके जो कोएफिशिएंट ऑफ expantion है बच्चा वो सारे मटेरियल के अलग अलग होंगे। सबसे ज्यादा expantion अगर ईथर का है, मतलब ईथर यूनिट temperature चेंज पर ज्यादा एक्सपांड होता है, तो इसका कोएफिशिएंट ऑफ expantion भी ज्यादा होना चाहिए। क्या ये सबको समझ में आया बच्चा? Is that clear? तो ये आपका छोटा सा एक सिंपल सा फंडा था। अब हम यहां पर बात करते हैं सर expantion of liquid के मैथमेटिकल कैलकुलेशंस की। थोड़े समय पहले जब हम expantion की बात कर रहे थे तो तीन तरह के expantion मैंने आपको पढ़ाए थे। कैसे expantion बच्चा? Linear expansion we have studied, L is equals to L naught one plus alpha delta T. We have studied about the superficial expansion, A is equals to A naught one plus beta delta T, and we have studied about the volumetric expansion, V is equals to V naught one plus gamma delta T, जहां पर gamma is known as coefficient of volumetric expansion. Similar to that, अगर आप यहां पर whenever we heat up a liquid and we'll change the temperature by a range del theta या delta T, तो यहां पर क्या करेगा आपका liquid एक्सपांड होगा बच्चा, और liquid एक्सपांड होगा तो उसका नया वॉल्यूम इज इक्वल्स टू पुराना volume one plus gamma L del theta. जहां पर गामा एल क्या है, तो gamma L is known as coefficient of real expansion और coefficient of volume expansion of liquid बच्चा, क्योंकि सॉलिड्स भी एक्सपांड होते हैं उनका भी गामा होगा, ये liquid है इसलिए इसको हमने गामा एल कहा है। It's a coefficient of volume expansion of liquid बच्चा। Why we are using word real over here? फंडा इसके पीछे बहुत आसान है, क्योंकि जिस कंटेनर के अंदर आप liquid रखेंगे temperature बढ़ाने पर वो वो पर्टिकुलर कंटेनर भी क्या करेगा, हीट अप करेगा, वो भी एक्सपैंड करेगा। यस और no? Are getting my point और नॉट? सो यहां पर अगर आप देखोगे चीजों को, तो अगर आपने सॉलिड जिसमें ये liquid रखा था, जिस कंटेनर में रखा था, वो किसी सॉलिड मटेरियल का होगा, उसका भी expantion होगा, और उसके expantion का फॉर्मूला हमने लिख दिया sir, V S prime is equal to V one plus gamma S del theta, जहां पर गामा एस क्या होगा, गामा एस होगा बच्चा coefficient of volume expansion for solid vessel. अब आप यहां पर थोड़ा सा चीजों को समझना, भाई कि एक्चुअल expantion कितना हुआ होगा liquid का। liquid अगर सॉलिड बिल्कुल एक्सपांड नहीं होता, जितना सॉलिड पहले है, अगर एक लीटर का वॉल्यूम था मान लीजिए सॉलिड का, और उसमें आपने आधा लीटर पानी रखा हुआ है, जैसे घर में जनरली जब हम दूध गर्म करते हैं ना, जनरली जब हम घर में दूध गर्म करते हैं तो जो आपके घर में कंटेनर होता है दूध गर्म करने का, उस कंटेनर का expantion आपको नजर नहीं आता, लेकिन दूध का expantion आप फील कर सकते हैं, ऊपर उठ के आता है कि नहीं आता है, है ना। आधी आधा कंटेनर भरा हुआ था, जब वो हीट अप होता है तो फिर उठ के ऊपर आता है ना expansion, you can feel that expansion over there. Kitchen में कभी जाकर गर्म करके देख लेना बच्चा, आपको फील होगा। तो उस केस में सॉलिड एक्सपांड नहीं हो रहा है, बट अगर सॉलिड एक्सपांड होता तो तो रिलेटिव टर्म वहां पर यूज करनी पड़ती बच्चा। एक्चुअल expantion कुछ और है और दिख रहा कुछ और है, दैट इज द फंडा, राइट जी। सो यहां पर आप समझ लीजिएगा जरा बातों को जरा प्यार तरीके से, राइट। सो अगर आप so the change in volume of liquid relative to vessel, vessel के रिलेटिव जितना liquid एक्सपांड होगा उसके कंपैरिजन में सॉलिड का expantion माइनस कर दीजिए, उतना expantion आपको नजर आएगा। सो दैट इज दोनों का वॉल्यूम वी है, है ना, और वी में से आप यहां पर लिखेंगे sir gamma L minus gamma S into में डेल थीटा, जहां पर ये जो टर्म है बच्चा gamma L minus gamma S, इसको हम कहेंगे sir apparent apparent coefficient of volume expansion. बच्चा क्या कहेंगे हम, apparent coefficient of volume volume expansion, gamma L minus gamma S, liquid minus solid वाला फंडा बच्चा। Are you getting my point और नॉट एवरीवन? क्लियर हो रहा है? इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन जरूर आएगा, ठीक है। अब एक यहां पर एक बात बता देता हूं आप लोगों को, कहीं आप में से कई लोग सोच रहे होंगे सर, है ना, आप में से कईयों ने तो पढ़ा भी नहीं होगा, फॉर श्योर छोड़ दिया होगा कि चलिए छोड़िए, एक चार नंबर का नहीं भी करेंगे तो क्या होगा, थर्मल स्ट्रेस से आ जाएगा तो कर देंगे, thermal expantion में से जो सिंपल वाले क्वेश्चंस होते हैं वो आ जाएंगे तो कर देंगे, ये सब बीमारी में नहीं पढ़ना। चॉइस इज योर्स बच्चा, whether you want to become the topper और आपको एवरेज बनकर रह जाना है, ठीक है। तो एक टॉपर स्टूडेंट जो होता है वो किसी भी टॉपिक को नहीं छोड़ता है जिसके टारगेट बड़े होते हैं। आप सभी के टारगेट बड़े हैं, आपको एम्स दिल्ली में जाना है तो जिनके टारगेट एम्स दिल्ली हैं वो किसी भी टॉपिक को नहीं छोड़ते बच्चा, हर एक टॉपिक को स्ट्रेंथन करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनका उनका सोचना होता है यार कि जो पता नहीं क्या पूछ ले, है ना, और अगर छोड़ना पड़ जाए तो फिर दुख होता है बच्चा। दैट इज वाई टॉपिक बहुत आसान है पर है बहुत मजेदार, बहुत इंटरेस्टिंग। चलिए अब यहां पर क्या हमने सीखा, हमने सीखा कि V prime is equals to, यहां पर जो V apparent, इसको ऐसे लिखेंगे बच्चा, V apparent is equals to, आप यहां पर लिखेंगे सर VL माइनस, आप यहां पर लिखेंगे sir VS is equals to V minus, आप यहां पर लिखेंगे सर गामा L माइनस हो जाएगा सर गामा S इंटू में del theta. Now it all depends upon the value of gamma L and gamma S बच्चा।
अगर गामा एल का वैल्यू क्या हुआ, मोर देन गामा एस हुआ, तो ये रिजल्ट कैसा आएगा, this result will be positive बच्चा। Gamma apparent will be more than zero मतलब पॉजिटिव होगा, और अगर ये पॉजिटिव होगा तो इस we prime का वैल्यू इस वी से ज्यादा होगा, मतलब आप बोलेंगे level of liquid in the vessel will rise on heating बच्चा। तो इट ऑल डिपेंड्स बच्चा, हमेशा, हालांकि जनरलाइज ये जनरली, जनरली यही आपको दिखेगा, ठीक है, generally you will found this वाला बच्चा, जनरली आपको यही दिखेगा, बाकी के जो दो केसेस है वो बहुत कम नजर आते हैं। तो जनरली आप हीट अप करेंगे तो लिक्विड्स क्या करते हैं, लेवल राइज दिखाते हैं, बट अगर liquid का कोएफिशिएंट ऑफ expantion सॉलिड के कोएफिशिएंट ऑफ expantion से अगर कम हुआ तो एपेरेंट जो आपका गामा है वो लेसर देन जीरो होगा। तो आप यहां पर बोलेंगे सर जो आपका चेंज इन वॉल्यूम है वो क्या आ जाएगा बच्चा, नेगेटिव आएगा, मतलब level of liquid in vessel will fall on heating. तो ये समझते जाना चीजों को। फिर उसके बाद में अगर ये दोनों इक्वल हुए, मान लीजिए जितना वॉल्यूमेट्रिक expantion किसका है बच्चा, liquid का है, उतना ही अगर सॉलिड का है, तो जितना सॉलिड एक्सपांड होगा उतना ही liquid एक्सपांड होगा, लेवल कहीं जाने वाला नहीं है, वो वहीं का वहीं नजर आएगा आपको। liquid एक्सपांड होता वन सेंटीमीटर ऊपर बढ़ता, लेकिन उतना ही वॉल्यूम किसका एक्सपांड हो गया, आपके कंटेनर का, तो फिर वो वन मीटर इन राइज आपको फील होने वाला नहीं है। सो तीसरा केस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, थियोरेटिकल क्वेश्चन आ सकता है। So gamma apparent is zero बच्चा, तो आप यहां पर लिखेंगे delta V apparent that is change in volume is zero, level liquid in the vessel will remain same बच्चा। तो ये टेबल मैंने आपके लिए प्रिपेयर करी है, इस पर बेसिस, इस पर बेस्ड आपको क्वेश्चन मिल सकता है, इसको ध्यान रखिएगा और आप चीजों को अंडरस्टैंड करिएगा कि कैसे आप यहां पर कर सकते हैं जी। राइट जी, बहुत बढ़िया, राइट। अब यहां पर आगे बात करते हैं कि क्या चीजें होने वाली हैं। तो क्वेश्चन के साथ बात करते हैं, पढ़ाई तो सारी हो गई, पढ़ाई हो गई, अब बात करते हैं क्वेश्चन की। सो क्वेश्चन बहुत आसान सा दिया हुआ है, पहले पढ़ते हैं फिर उसके बाद में डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। Come on. So a glass flask of volume one litre at zero degree Celsius is filled, level of mercury at this temperature, ठीक है। The flask of mercury are now heated to 100 degree Celsius. How much mercury will spill out if the volume of expansion of mercury is 1.82 into 10 raised to the power minus 4 degree Celsius and linear expansion of glass, मतलब अल्फा दिया है बच्चा 0.1 into में 10 raised to the power minus 4 यहाँ पर डिग्री सेल्सियस रेस्पेक्टिवली। अब यहाँ पर थोड़ा सा है ना, अब एक चीज हम देख लेते हैं बच्चा कि कितना यहाँ पर V का वैल्यू है, 1000 सीसी, ये दिया नहीं था तो मैंने यहाँ पर लिख देना है बच्चा कि आपको यहाँ पर वॉल्यूम कितना ले लेना है सर, 1000 सीसी, ठीक है, दिया नहीं था बच्चा, मैं लिख दे रहा हूं, अदरवाइज आप कंफ्यूज होंगे। चलिए V का वैल्यू नहीं दिया था, so it is given to you. Correct answer आप यहाँ पर बता रहे हैं कि सर 1.52, नहीं बच्चों नहीं, प्लीज Yes, we cross 170 likes यार, ठीक है, बढ़िया है। सी आंसर नहीं है, आप लोगों ने देख लिया होगा, हालांकि इसका सॉल्यूशन मैंने दिया हुआ है, बट आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे अगर चीजें वैसे आप अगर रट के करेंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है, रट के नहीं करना। क्या पूछा है, a glass flask volume 1 litre, यहां पर दिया हुआ है बच्चा वॉल्यूम 1 लीटर, और वॉल्यूम 1 लीटर मतलब कितना हो जाएगा सर, 1 लीटर का मतलब है 1000 सीसी बच्चा, 1 लीटर का मतलब होगा 1000 सीसी, ठीक है। At 0 degree Celsius is filled, ठीक है, लेवल फुल ऑफ मरकरी, मतलब जितना आपके फ्लास्क का वॉल्यूम है उतना ही मरकरी का उसके अंदर वॉल्यूम है, राइट, यस बिल्कुल right ji, right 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 right. Correct answer मुझे अभी तक मिला है बादल कुमार का, well done, well done Badal, right. चलिए, सो टाइम is up बच्चा, टाइम अप। यहां पर आपको देखो गिवन वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ आप यहां पर लिखेंगे sir solid and volume of आपका यहां पर liquid, दोनों आपको यहां पर इनिशियली सेम दिया हुआ है, एंड that is कितना बच्चा 1000 सीसी, ठीक है। दूसरी बात अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपको रिक्वायर्ड किस बात की, आपको रिक्वायरमेंट है सर गामा एल की, और गामा एल आपको दिया हुआ है बच्चा, this is the value 1.82 into में 10 raise to the power minus four and this is आपका पर डिग्री सेल्सियस। बट आपको गामा एस की रिक्वायरमेंट है which is not given, gamma S की रिक्वायरमेंट है which is not given, that is आपको, आपको रिक्वायरमेंट है ग्लास फ्लास्क का कोएफिशिएंट ऑफ expantion. तो हमें एक रिलेशन पता है, we know that sir gamma S को can be written as 3 times of alpha S, और अल्फा एस का वैल्यू आपको गिवन है बच्चा, अल्फा एस का वैल्यू आपको गिवन है 0.1 इंटू में 10 रेस टू the power 4। तो यहां से आप गामा एस का वैल्यू लिखेंगे, that is कितना हो जाएगा सर आपका 0.3 इंटू में 10 raise to the power minus four and this is आपका पर डिग्री सेल्सियस। आपको चेंज इन वॉल्यूम कैलकुलेट करना है बच्चा, एपरेंट पोर्शन अगर आपको कैलकुलेट करना है तो we know that sir delta V जो आपका एपरेंट होगा वो हो जाएगा एक्चुअल वॉल्यूम, एक्चुअल वॉल्यूम और इनटू में आप यहां पर लिखेंगे सर गामा एल माइनस क्या होगा बच्चा आपका गामा एस, इनटू में आप लिखेंगे sir del theta, whatever temperature change you made over here, right. अच्छा एक बात मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं, एक बात मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं, जैसे कि इस क्वेश्चन में जितना ग्लास फ्लास्क का वॉल्यूम था बच्चा, जितना वॉल्यूम था ग्लास फ्लास्क का वो पूरा भरा हुआ था मरकरी से। क्वेश्चन में वो आधा भरा हुआ भी हो सकता था, क्वेश्चन में वो 1/4 फिल भी हो सकता था, क्वेश्चन में उसका वॉल्यूम कुछ और हो सकता था। मतलब it is not necessary that कि वीएस और वीएल हमेशा बराबर बराबर हो। फिर उस कंडीशन में आपको क्या करना पड़ेगा, उस कंडीशन में आपको वीएल प्राइम और उस कंडीशन में आपको वीएस प्राइम अलग से निकालने पड़ेंगे बच्चा इन फॉर्मूले से, 1 प्लस आपका गामा एल डेल्टा टी और यहां पर आपका वीएस 1 प्लस आप लिखेंगे sir gamma S delta T, और फिर माइनस करना पड़ेगा तब जाकर आंसर आएगा, क्योंकि ये अलग है और ये अलग है। इस बात को ध्यान रखना, नहीं तो पता चला मेरे माथे आ जाओ और कहो कि सर यहां तो इक्वल है तो आसान हो गया, अगर इक्वल नहीं हुए तो फिर ये लगा देना बच्चा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट, एवरीवन अंडरस्टूड?
बहुत बढ़िया। तो अगर आप यहां पर बात करेंगे सो द फंडा इज ये हो जाएगा सर, दिस इज आपका 1000 सीसी। फिर यहां पर अगर आप गामा की बात करेंगे बच्चा, गामा एल की, सो आपको दिया हुआ 1.82, तो आप यहां पर लिखेंगे सर 1.82 माइनस हो जाएगा सर आपका 0.3 और इनटू में 10 raise to the power minus four आप बाहर निकाल लीजिए। temperature चेंज आपको दिया हुआ है बच्चा जीरो से कितना, जीरो से आपको आना है 100 पर, सो आप यहां पर मल्टीप्लाई करेंगे बच्चा temperature चेंज 100। जब आप सॉल्व करते हैं सारा मसाला तो you will found 15.2 degree 15.2 centimetre cube बच्चा, 15.2 centimetre cube will be the correct answer. Understood everyone? समझ में आया? क्लियर है बच्चा? So that is the simple सा फंडा, राइट? और अगर आप इसको, अगर आप इसको जो है समझते हैं तो आपको बहुत आसानी से प्रोसेस क्लियर हो जाती है। सो, ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट था बच्चे इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, इसको ध्यान रखना कि अगर liquid का वॉल्यूम और आपके कंटेनर का वॉल्यूम अगर अलग-अलग होता है तो फिर आपको अलग से दोनों का expantion वाला वॉल्यूम कैलकुलेट करना पड़ेगा और फिर उसको माइनस करके आप यहां पर करेक्ट रिजल्ट बनाएंगे। ठीक है जी, बहुत बढ़िया, राइट। अब आगे बात करते हैं, यहां से अब आगे बात करें, सॉल्यूशन आपको दिया हुआ आप देख लीजिएगा। एक और क्वेश्चन है, इसको करिए। आई होप फॉर श्योर आप सभी लोग इसका करेक्ट आंसर करेंगे। टाइम आपको मैं देता हूं यहां पर 1 मिनट का, and countdown is started guys, come on fast, come on Rabia, come on Bilal, come on Sarita, come on Keshav, Tahin, doctor Raj, come on Shreya, come on Sagnik, come on Ashish. Move on करो फटाफट फटाफट, लाइक्स भी बढ़ाते जाओ और ऐसे भी मूव ऑन करते जाओ। The absolute coefficient of expansion, absolute मतलब रियल, मतलब gamma L of a liquid is 7 times that of the volume of coefficient of expansion of the vessel. Gamma S का 7 गुना ज्यादा है gamma L. Then the ratio of absolute and apparent expansion of the liquid is, absolute and apparent expansion, absolute और apparent expansion का रेशियो पूछा है। दिमाग की बत्ती जलाओ और आंसर करके बताओ जल्दी से फटाफट। कौन करके बताएगा मुझे? Come on, come on Shreya, Sharita, sweet Antariksh, doctor Raj, Srishti, Haresh, everyone, Vikesh, very good name, come on, come on Sultana. चलिए तो टाइम इज अप बच्चा, और मैं जहां तक देखता हूं कि मुझे सुरैया का आंसर मिला है, लेकिन सुरैया शायद ये सही है या गलत है इसको चेक करना पड़ेगा, बिकॉज पूछा है absolute and apparent. Okay, it may be correct, right जी। चलिए तो पहली बात आपको है बच्चा गिवन क्या है, तो देखिए गिवन डेटा की अगर आप बात करेंगे, क्वेश्चन को कितने आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। गिवन डेटा में real that is gamma L, इसी को आप लिख सकते हैं सर गामा एब्सोल्यूट भी है ना। लैंग्वेज जिस तरह से क्वेश्चन में है वैसे मैं लिख दे रहा हूं, gamma absolute is equal to 7 times of gamma solid बच्चा। सॉलिड का वॉल्यूम expantion का 7 गुना ज्यादा होगा, गामा एस का 7 गुना ज्यादा होगा। अब आपको गामा एपेरेंट चाहिए, तो गामा एपेरेंट क्या होता है? गामा एपेरेंट आपको पढ़ाया था कि गामा एब्सोल्यूट है ना, माइनस क्या होता है बच्चा गामा सॉलिड, मतलब ये हो जाएगा sir seven times of gamma S minus gamma S, मतलब ये हो जाएगा sir six times of gamma S. Everyone सात में से एक जाएगा, छह बचेगा। रेशो किसका चाहिए? रेशो चाहिए sir absolute divided by apparent, मतलब आप लिखेंगे sir gamma absolute divided by gamma apparent and that comes out to be sir ये हो जाएगा seven times of gamma S divided by six times of gamma S, cancel out करेंगे sir, that comes out to be sir six divided seven divided by six, that is option आपका बी आ जाता है। क्लियर है बच्चा जी? क्लियर है? तो आसान आसान से क्वेश्चंस होते हैं, मजेदार तरीके से मूव ऑन कर सकते हैं, राइट जी। तो इट्स वेरी वेरी सिंपल। कई सारे बच्चों ने कई सारे बच्चों ने ये आंसर कर दिया, कई सारे बच्चों ने आंसर क्या किया, देखो रेड जोन में लिख रहा हूं, ठीक है, डेंजर, क्या लिख रहा हूं बच्चा, मैं लिख रहा हूं कि ये डेंजर है, ठीक है। सो डेंजर जोन में लिख रहा हूं, कई बच्चों ने लिख दिया gamma L divided by gamma S is equal to one by seven, मर जाओगे अगर ऐसा करोगे तो, ठीक है, राइट, वन बाय सेवन तो वैसे भी नहीं आना चाहिए। Gamma L divided by gamma S भी अगर आप करते हो तो भी यहां पर जो है रिजल्ट सेवन बाय वन आना चाहिए, तो ये तो करने का कोई था ही नहीं गुंजाइश। तो ऐसा अगर आप करते हैं तो आप अपने आप को डॉक्टर बनाने से, अपने गले में स्टेथोस्कोप लटकाने से रोक दोगे बच्चा। तो ये मैंने यहां पर किया है और क्रॉस लगाया है, ऐसा आप नहीं कर सकते। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर हमने देखा कि सर किसी भी स्फेरिकल बॉडी को या वॉल्यूमेट्रिक बॉडी को जब हम क्या करते हैं, हीट अप करते हैं, तो उसका वॉल्यूम क्या हो जाता है बच्चा, बदल जाता है, उसका वॉल्यूम चेंज होता है, वॉल्यूम एक्सपांड होता है। It will be V is equal to V naught one plus gamma delta T. So what will be the density बच्चा? डेंसिटी को आप यहां पर क्या कहते हैं? डेंसिटी को कहते हैं बच्चा मास पर यूनिट वॉल्यूम। किसी भी सब्सटेंस को जब आप हीट अप करते हैं उसका मास नहीं बदलता, वॉल्यूम यहां पर बदल रहा है। तो आप लिखेंगे क्या, अगर आप यहां पर लिखेंगे सर चेंज इन डेंसिटी, जो बदलाव आएगा डेंसिटी में वो होगा mass per unit change in volume. So funda is, अगर आप यहां पर लिखते हैं बच्चा, सो देखो ये क्या लिखा है आपने, ये लिखा है सर मास जो आपका एम नॉट है is equal to M, mass आपका कांस्टेंट है बच्चा, वो नहीं बदल रहा, और अगर मास आपका कांस्टेंट है मतलब density multiply by volume constant है, तो न, पुराना डेंसिटी पुराना वॉल्यूम, यहां पर डेंसिटी रो और नया वाला वॉल्यूम मतलब V naught one plus gamma delta T जो एक्सपांड हो चुका है ऑन expantion या आफ्टर expantion. ये वाली पिक्चर कैसी है बच्चा, ये वाली पिक्चर है आपकी आफ्टर expantion, तो इसको समझ लेना जरा, थोड़ा सा राइटिंग मेरा यहां पर माफ करिएगा आज मुझे, आफ्टर expantion. सो पिक्चर ये समझ में आती है कि सर we not से we not का प्रोग्राम डिलीट कर दो। सो रो का वैल्यू अगर मुझे लिखना है तो rho naught one plus gamma delta T, ये पूरा फैक्टर नीचे आ जाएगा। इसकी पावर क्या बोलोगे, इसकी पावर बोल दो वन, इसकी पावर बोल दो वन। सो अब इस इस मसाले को मैं यहां लेके आ रहा हूं, पहले देखो। सो मैं लिख सकता हूं कि सर ये रो Is equal to rho naught, और ये हो जाएगा sir one plus gamma delta T whole to the power minus one. हमें पता है कि सर ये गामा क्या होता है, इज वेरी लेस बच्चा। ये गामा कैसा होता है, बहुत कम होता है, बहुत कम होता है। पावर इसकी ten raise to the power minus four या माइनस फाइव होती है। So I can open this fraction with the help of binomial theorem बच्चा। जब ये वाला सेकंड फ्रैक्शन बहुत कम होता है ना, याद करो जरा, कहानियों को याद करो, पढ़ाई थी ना कि नहीं पढ़ाई थी, भूल गए भाई। अगर ऐसा लिखा है कि sir one plus x to the power minus n और अगर x is very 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 lesser as compare to one बच्चा, तो इस रिजल्ट को हम कैसे ओपन करते थे, one minus n x, remember और नॉट रिमेंबर, बाय कौन सा, तो यहां पर आप लिखेंगे सर बाय बाइनोमियल थ्योरम। कौन सी थ्योरम बच्चा, बाइनोमियल थ्योरम से we can expand like that. तो बाइनोमियल थ्योरम से एक्सपांड करूंगा, so this will become rho, ये हो जाएगी sir rho naught and this is one minus gamma into में आप लिखेंगे सर डेल्टा टी। अब समझना जरा बात को, अगर आप यहां पर डेल्टा टी को बढ़ाओगे, अगर आप temperature को बढ़ाओगे, बॉडी का वॉल्यूम बढ़ेगा, मास चूंकि कांस्टेंट है तो डेंसिटी कम होनी चाहिए। कैसे कम होगी, ये रहा रिलेशन। कैसे कम होगी, ये रहा रिलेशन। समझे नहीं समझे एवरीवन? अब इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन, इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन सीधा सीधा एकदम सस्ता सस्ता, ठीक है। Density of substance at 0 degree Celsius is 10 gram per cc and at 100 degree Celsius it is 9.7 gram per cc. 0 पर 10 है, 100 पर 9.7 हो गई। The coefficient of linear expansion of the substance will be, coefficient of linear expansion of the substance will be, linear expansion कितना होगा बच्चा, ठीक है। तो अब यहां पर लीनियर expantion पूछा है, मतलब आपसे अल्फा पूछा है, ठीक है, अल्फा पूछा है। तो मुझे पता है कि sir alpha is equal to कितना होगा, तो अल्फा इज इक्वल टू हो जाएगा सर गामा डिवाइडेड बाय थ्री। तो कहीं से अगर मुझे गामा पता चल जाए, कहीं से अगर मुझे गामा पता चल जाए तो मेरा काम बन जाएगा आसानी से। चलिए आ जाइए जरा यहां पर मैदान में। सो we know that, है ना, हमें एक फंडा पता है बच्चा, और उस फंडे से यहां पर क्या हम जानते हैं सर, we know that जो डेंसिटी होती है sir rho at any temperature, ये कहां पर होती है बच्चा, एट एनी temperature, ठीक है, इज इक्वल टू ये होता है सर डेंसिटी रो नोट, यह कहां पर होती है बच्चा, तो ये होती है सर एट जीरो डिग्री सेल्सियस। समझना, at any temperature is rho, at zero degree Celsius is rho naught, और यहां पर होगा सर वन माइनस आप लिखेंगे sir gamma delta T, and delta T को हम कहते हैं बच्चा temperature चेंज। क्या कहेंगे बच्चा हम इसको, दिस इज नॉन एज आपका temperature चेंज। आज मेरी राइटिंग को पता नहीं क्या हुआ यार, ठीक है, एकदम बिल्कुल बहुत पास पास लिखा रहा है। चलिए खैर कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा एडजस्ट करना आज के लिए, right. So density at temperature 100 degree Celsius is कितना बता, 9.7। तो यहां पर आप लिखेंगे सर रो का वैल्यू आपको दिया हुआ है 9.7, ठीक है। डेंसिटी एट 0 डिग्री सेल्सियस कितना दिया है आपको, 10 ग्राम पर सीसी, तो वो हो जाएगा सर आपका 10, ये हो जाएगा सर 1 माइनस दिस इज आपका गामा। temperature चेंज कितना होगा, जीरो से जंप मारा आपने कहां पर, 100 पर बच्चा, जीरो से जंप कहां पर मारा, 100 पर जंप मारा, तो जीरो से जब आपने 100 पर जंप मारा है तो temperature चेंज कितने का होगा, 100 का होगा। अब चलिए, तो ये हो जाएगा सर दिस इज 0.97, कितना हो जाएगा बच्चा, <clears throat> एक मिनट, कैलकुलेशन है बस और कुछ भी नहीं, कैलकुलेशन है और कुछ भी नहीं बच्चा। This is point nine seven है ना, ये टेन डिवाइड कर देंगे, दिस इज वन माइनस ये हो जाएगा गामा और ये हो जाएगा सर इंटू में हंड्रेड। अब ये इधर लाऊंगा उसको उधर ले जाऊंगा, तो यू कैन सिंपली राइट के sir gamma is equal to आपका हो जाएगा sir zero point zero three divided by आप लिखेंगे सर हंड्रेड। सो कुल मिलाकर gamma is equal to sir three into में ten raise to the power four पर डिग्री सेल्सियस। तो अगर आप अल्फा की बात करेंगे बच्चा, अल्फा की अगर आप बात करेंगे तो it comes out to be ten raise to the power minus four पर डिग्री सेल्सियस। तो चारों ऑप्शन में से कोई भी मैच नहीं कर रहा है, तो डी वाले को मैं वन बना देता हूं बच्चा, इट्स माई मिस्टेक, डी वाले को मैं वन बना देता हूं, है ना। तो यहाँ पर डी वाले को वन बना देते हैं और बी वाले को वन बना देते हैं, तो one and three, one and three, one and three वाले इस तरह से ऑप्शन, ठीक है। सो कुल मिलाकर करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा सर, डी हो जाएगा। वॉल्यूमेट्रिक expantion पूछा होता, वॉल्यूमेट्रिक expantion पूछा होता, मैं ऑप्शन टिक करता बच्चा यहां पर डी वाला विद थ्री, तो गामा आ गया आपका बच्चा थ्री और आपने यहां पर देखा अल्फा कितना आ गया बच्चा ten raise to the power minus four. Simple सा क्वेश्चन है, मजा आ रहा है बच्चा जी? बिल्कुल, आज मुझे डॉक्टर वाली फीलिंग आ रही है। यस, एक और सवाल प्रीवियस ईयर में पूछा है बच्चा, 2015 का सवाल है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। The value of coefficient of volume expansion of glycerine is five into में ten raise to the power minus four per kelvin and the fractional change in the density of glycerine for rise of forty degree Celsius. क्या पूछा? फ्रैक्शनल चेंज। अच्छा, किसी भी चीज का फ्रैक्शनल कोई बदलता है, किसी में अगर बदलाव आता है तो change divided by original volume is known as fractional बच्चा, है ना। क्या होता है तो यहां पर हम लिखते हैं सर चेंज डिवाइडेड बाय क्या होता है बच्चा, original value. Change divided by आप यहां पर लिखेंगे सर ओरिजिनल वैल्यू, इसको हम बोलते हैं sir fractional change. This data is known as बच्चा फ्रैक्शनल चेंज। अब इसको समझकर फिर हम आगे प्रोसीड करते हैं। पहली बात इतना समझा भाई, जो पूछा है वो समझ में आए तो तो मैं आगे बढ़ूं। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है, राइट जी, एवरीवन समझा नहीं समझा, बात समझ में आ रही? Change divided by original volume will be the fractional change. अब यहां पर अगर आप बात करेंगे, ठीक है, तो हम कह रहे हैं जो हम समझा रहे हैं उस पर ध्यान दीजिएगा, नहीं तो मामला जो है गड़बड़ हो जाएगा। तो भाई साहब हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि sir rho is equal to होता है rho naught and one minus gamma delta T. जानते नहीं जानते? पढ़े हो ना, बिल्कुल पढ़े हो। चलिए, तो rho is equal to rho naught का अंदर मल्टीप्लाई करोगे, minus this is rho naught, ये हो जाएगा गामा और ये होगा बच्चा आपका डेल्टा टी, ये भी जानते हो। तो इस रो नोट को इधर लेकर आओ या ऐसे लिखोगे और करके थोड़ा सा रेसिप्रोकल करके इस वाली टर्म को उठाकर इधर लाऊंगा, so this will become rho naught, ये हो जाएगा सर गामा, ये हो जाएगा सर डेल्टा टी। अरे पढ़े नहीं पढ़े बालक, बिल्कुल पढ़े। तो ये हो जाएगा रो नोट माइनस रो। इतना समझा नहीं समझा? Is that clear?
बहुत बढ़िया, चलिए जी, तो यहां पर अगर मैं आपसे पूछूं तो इस वाले मटेरियल को इसके नीचे ले जाओ। अच्छा, इसको मैं लिख सकता हूं कि sir this is delta rho, original में से पुराना वाला माइनस करोगे बच्चा तो दिस इज डेल्टा रो, ठीक है। सो आप यहां पर लिखेंगे sir delta rho that is आपका change divided by original that is rho is equal to gamma delta T, इतना भी क्लियर है। इज इक्वल टू क्या आ गया बच्चा, gamma delta T, that is also clear. फंडे समझ में आते जा रहे हैं बच्चा। We did such type of questions in the gravitation for the many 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 times बच्चा। सो यहां पर आप लिखेंगे sir fractional change delta rho divided by rho naught is equal to gamma का वैल्यू लिखेंगे सर 5 इंटू में ten raise to the power minus कितना है बच्चा 4, और डेल्टा टी का वैल्यू हो जाएगा सर 40 दिया हुआ है for a temperature change of 40 degree Celsius. Put किया, ये हो जाएगा सर पांच चौक बीस, बाकी चीजें देखने की जरूरत ही नहीं है। चारों ऑप्शन में से केवल एक ही में 20 आ रहा है, चारों में से केवल एक ही ऑप्शन में 20 आ रहा है बच्चा। अंडरस्टूड और नॉट? मजा आया जी? यस, बहुत बढ़िया। सो, अगर चीजें क्लियर होंगी ना, फंडे अगर क्लियर होंगे तो क्वेश्चन सॉल्व करना बड़ी बात नहीं है, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे बायोलॉजी हो बच्चा, राइट। बायो थोड़ा सा आपको आसान लगता है, इजी फैक्टर पे आपने रखने रखा है क्योंकि आप उसे पहले से ही आसान मान के चलते हो, और इस बेचारे सब्जेक्ट को आप टफ इसलिए कहते हो क्योंकि इससे पहले ही दुश्मनी पाल बैठते हो, पहले इसे बेर रख कर रखते हो। यस और नो? बहुत बढ़िया, राइट जी। चलिए अब आग, आगे बढ़ेंगे तो यहां पर मैंने सॉल्यूशन आपको किया हुआ है हैंड रिटन फॉर्मेट में, आप एक बार देख लीजिएगा। दूसरी बात, अब आता है expantion ऑफ वाटर, है ना, expantion ऑफ वाटर, और इसको आपने इस नाम से सुना होगा ना, मैं लिख रहा हूं देखो एनामलस, कैसा लिख रहा हूं बच्चा, anomalous expansion of water, इस नाम से भी आप इसको जानते हैं, anomalous expansion of water. अब है क्या चक्कर, पहले इसको सुनो जरा, anomalous expansion of water, इसका है क्या चक्कर। एक्चुअल में एनामलस का मतलब क्या है? एनामलस का मतलब होता है बड़ा भारी भरकम सा लगता है, लेकिन देखो इसको मैं लिख के बता रहा हूं, इसका मतलब होता है अनयूजुअल। कैसा होता है बच्चा? अनयूजुअल, जनरली जैसा नहीं पाया जाता, अनयूजुअल, अलग सा, यूनिक, समथिंग डिफरेंट। जनरली क्या होता है तो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बताता हूं बच्चा। ब्लैक स्क्रीन पर चलते हैं, आज आपसे चर्चा थोड़ी सी वहां पर करते हैं बच्चा। So will discuss at the black screen, ठीक है। और आपको वहां पर चलिए थोड़ा सा जो है यहीं पर बात कर लेते हैं, यहीं पर बात कर लेते हैं। सपोज अगर आपके पास कोई liquid है, सपोज अगर आपके पास कोई क्या है बच्चा, liquid है, जैसे वाटर है। जब आप इसको क्या करते हैं, एक्सपैंड करते हैं, जब आप इसको क्या करते हैं बच्चा, एक्सपैंड करते हैं, इस पर बेस्ड क्वेश्चन आता है, ध्यान रखिएगा। सो, जब आपके पास एक यहां पर पर्टिकुलर क्या है सर, liquid है इस तरह का, और उसमें यहां पर मॉलिक्यूल्स हैं, उसमें यहां पर आपके पास इस तरह के मॉलिक्यूल्स हैं। Let us suppose that room temperature 27 degree Celsius almost मैंने ले लिया, इसको हम करेंगे ठंडा बच्चा। क्या किया हमने, कूल किया। कूल करोगे और कूल करके आप इसको लेकर आ जाते हैं कहां पर, तो आप इसको लेकर आ जाते हैं सर, कूल किया तो थोड़ा सा कॉन्ट्रेक्शन हो जाएगा, थोड़ा सा कॉन्ट्रेक्शन होकर आप लेकर आए कहां पर, 4 डिग्री सेल्सियस, तो ये कॉन्ट्रैक्ट होगा।
27 डिग्री सेल्सियस से अगर आप 4 डिग्री सेल्सियस की तरफ आ रहे हैं तो इसका कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठंडा कर रहे हैं भाई। किसी भी मटेरियल का temperature अगर डिक्रीज करोगे तो वो तो कॉन्ट्रैक्ट ही करेगी, तो वो यहां पर भी हो रहा है, सेम चीज यहां पर भी हो रही है बच्चा। तो ये कॉन्ट्रैक्शन है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको क्या करता हूं, छोटा बना देता हूं, ठीक है। थोड़ा सा अब मेरी ड्राइंग के लिए मुझे माफ करिएगा। ये सारे के सारे पांच मॉलिक्यूल्स क्या आ गए बच्चा, पास पास आ गए। देखो कॉन्ट्रैक्ट हुआ, क्या हुआ बच्चा, तो यहां पर आप लिखेंगे सर कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। अब उसके बाद में अगर आप 4 डिग्री सेल्सियस से नीचे, मतलब अगर आप temperature 4 से कम करोगे तब क्या होगा? तो बेसिकली जब हम H2O की बात करते हैं, जब हम वाटर की बात करते हैं, तो बहुत सारे अलग-अलग तरह के मॉलिक्यूल्स वहां पर प्रेजेंट होते हैं बच्चा। जनरली हम प्रेफर करते हैं H2O को, लेकिन वहां पर H2O2 भी होता है, H2O bracket बाहर 2 भी होता है। So variety of molecules are available in the water बच्चा। So because of that different variety of molecules आपका वाटर एक अनयूजुअल बिहेवियर आपको शो करता है। तो जब आप 4 डिग्री से और क्या करोगे, इसको और ठंडा करोगे और आपने इसे कूल किया, तो ये क्या करता है, ये और कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। बच्चा क्या सोचता है कि sir it should contract more, लेकिन ये मोर कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता है और ये क्या कर जाता है बच्चा, ये एक्सपांड कर जाता है। यहां पर देखो मॉलिक्यूल्स दूर दूर आ जाते हैं। ये जो ग्रीन कलर से यहां पर जो छोटे छोटे डॉट बना रहा हूं ना, ये क्या है सर, expantion. तो यहां पर क्या हो गया सर, यहां पर हो गया expantion. अब आपने क्या बोला, कहां पर आ गए आप, 0 डिग्री सेल्सियस पर। 4 डिग्री सेल्सियस से 0 पर आए, ठंडा कर रहे हो लेकिन expantion हो रहा है। इसी का नाम है बच्चा अनयूजुअल। जनरली ठंडा करने पर कम होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, लेकिन water shows a different behaviour बच्चा, जिसमें यहां पर वॉल्यूम क्या कर रहा है, बढ़ रहा है। You can feel that, graph में देख सकते हैं सर, 4 डिग्री सेल्सियस तक किसी वैल्यू से 4 तक अगर आपने देखा तो वॉल्यूम कम हो रहा है, लेकिन 4 से 0 की तरफ आपका वॉल्यूम फिर से बढ़ रहा है, तो आप यहां पर देखें एक्सपांड हो रहा है, ठीक है। This is what we call anomalous expansion of water बच्चा, अनयूजुअल expantion ऑफ वाटर, ठीक है। Is that clear? ये फंडा समझ में आया कि कैसे यहां पर ये चीजें हो रही है, क्यों हो रही है। सो द फंडा इज, जब आप 4 डिग्री सेल्सियस पर बात करते हैं, if you are talking about the 4 degree Celsius, तो 4 डिग्री सेल्सियस पर वॉल्यूम इज मिनिमम। अब इसके बाद अगर आप और ठंडा करोगे, अगर आप इसके बाद 0 डिग्री सेल्सियस में से और heat निकालोगे तो ये आइस बन जाएगा। और आपको पता है कि जब बर्फ आपका जब पानी बर्फ बनता है बच्चा, temperature नहीं बदलता, लेकिन वहां पर भी expantion होता है। Volume of the ice is always larger than the volume of क्या बच्चा, वाटर। तभी तो आप लोग जब आपके घर के फ्रीजर में, घर पे जाकर एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो, घर के फ्रीजर में जब आप वो जो क्यूब्स बनाने के लिए आप पानी डालते हो तो वो क्यूब्स के लेवल पर पानी होता है। कहां पर होता है बच्चा? क्यूब्स का जो सरफेस होता है उसके लेवल पर वाटर होता है। लेकिन जब वो क्यूब्स बनते हैं, जब वो क्या बनते हैं बच्चा, जब वो क्यूब्स बनते हैं तो उन क्यूब्स का वॉल्यूम क्या हो जाता है बच्चा, ज्यादा होता है as compare to water. Are you getting my point और not everyone? So that is the simple सा फंडा कि अगर आप वाटर को किसी भी temperature से 4 डिग्री सेल्सियस तक अगर आप ठंडा करते हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट होता है एज यूजुअल, मतलब जैसे कि दूसरे मटेरियल होते हैं, लेकिन 4 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस पर it shows unusual behaviour, anomalous behaviour बच्चा, जिसमें ये ठंडा करने पर भी एक्सपांड होता है। दैट इज द रीजन कि जब ठंडी के दिनों में, जब आप बात करते हैं बच्चा फॉरेन कंट्रीज वगैरह में, तो ठंडी के दिनों में वहां के जो पाइप्स होते हैं जो वाटर कैरी करते हैं वो जनरली बर्स्ट कर जाते हैं। बारिश के आपका ठंडी के दिनों में, मतलब जब आपकी बहुत ज्यादा ठंडी होती है तो क्या होता है, ठंडी के टाइम पर जब temperature वाटर का 0 से 4 के बीच में होगा वो एक्सपांड करता है, एक्सपांड करता है तो वो पानी के प्रेशर के कारण क्या करेगा, पाइप को फोड़ देगा, पाइप की बर्स्टिंग हो जाएगी। अगर आप पानी भरकर, है ना, करके मत देखना क्योंकि फ्रीजर भी खराब हो जाएगा और डांट पीटेगी, फिर नाम आप मेरा लोगे, ठीक है जी। सो अगर आप पानी की बॉटल भर के, पूरी भर के, एकदम कंप्लीट पूरी भर के आप अगर फ्रीजर में रख दो बच्चा और उसका temperature अगर 4 से 0 के बीच में गया, आपकी बोतल फट जाएगी, आपके पानी की बोतल क्या हो जाएगी बच्चा, बर्स्ट कर जाएगी। सो इस बात को ध्यान रखना, इस फैक्टर को समझना, राइट जी। सो अब देखो यही कारण है नेचर भी कितने ब्यूटीफुल तरीके से anomalous expansion of water को क्या करता है बच्चा, यूज करता है। क्योंकि क्या होता है, जब भी आप यहां पर बात करते हैं बच्चा, तो अगर आपका पानी क्या हो रहा है बच्चा, चार डिग्री, चार डिग्री सेल्सियस से नीचे जाने पर एक्सपांड कर रहा है। If you, uh, make the water temperature lesser than the 4 degree Celsius, तो वो एक्सपांड करेगा, एक्सपांड करेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो डेंसिटी कम होगी, और डेंसिटी कम होगी तो बच्चा जिस पानी की डेंसिटी ज्यादा है वो नीचे होगा और जिस पानी की डेंसिटी कम होगी वो ऊपर हो जाएगी। तो अगर हम लेक वगैरह में बात करते हैं तो जनरली क्या फीलिंग आती है कि सर अगर यहां का temperature क्या हो जाए 0 डिग्री सेल्सियस तो बर्फ बनती जानी चाहिए, और अगर बर्फ का डेंसिटी पानी से ज्यादा हुआ तो ये लेयर्स नीचे सेटल डाउन हो जाएगी और पूरी लेक यहां पर फ्रोजन हो जाएगी बच्चा, पूरी लेक जम जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं होता। हमने कई सारी मूवीज में देखा है कि ऊपर लेयर बनी होती है बच्चा, लेकिन नीचे पानी होता है। एक्वेटिक स्पेसीज आप यहां पर देख रहे हैं, मछली सर्वाइव कर पाती है बिकॉज ये जो यहां पर temperature है बच्चा on the surface of the lake वो 0 डिग्री सेल्सियस या उससे भी कम हो चुका है। नीचे जैसे आप जा रहे हैं तो temperature क्या है बच्चा, 1 2 3 4 5 एस इस तरह से temperature है। तो बर्फ जो यहां पर बनी वो हल्की हो चुकी है, सो वो ऊपर फ्लोट कर रही है, तो बर्फ ऊपर की तरफ बना करेगी बच्चा, और यहां पर आपका जो है क्या होगा, आप यहां पर कहेंगे कि सर द फंडा इज, जो भी बर्फ अब बनेगी वो यहां पर बनेगी, इस रीजन में बनेगी बेटा। वॉट एवर बर्फ इज फॉर्मिंग वो यहां पर बनेगी इस रीजन में। आगे चल के जब आपको मैं कंडक्शन पढ़ाऊंगा तो ये एक बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है कि पर यूनिट टाइम में कितना बर्फ जम जाएगा, लेयर क्या होगी। सो यहां बर्फ बन रही है, नीचे पूरा फ्रोजन नहीं होगा। यही एक कारण है एक्वेटिक स्पेसीज इसमें जिंदा रह सकती है। ठीक है, बहुत बढ़िया। So that is the simple सा फंडा, इसको आप थोड़ा सा यहां पर समझ लीजिएगा। अब क्वेश्चन है यहां पर आपके सामने जो अभी हमने पढ़ा उसी पर बेस्ड, ठीक है। When water is heated from 0 degree Celsius to 10 degree Celsius, its volume, अगर आप वाटर को हीट अप करोगे कहां से, 0 से 10 में बच्चा, तो 0 से 4 डिग्री सेल्सियस में पहले तो डिक्रीज करेगा। हीट अप कर रहे हो बच्चा, हीट अप 0 से कहां जा रहे हो, 4 की तरफ, तो पहले तो डिक्रीज करेगा वॉल्यूम, फिर उसके बाद क्या करेगा बच्चा, इंक्रीज करेगा। तो first decreases and then increases बच्चा, first decreases and then increases, option यहां पर आपका डी होगा। सिंपल सी, सिंपल सी एनालॉजी होती है, सिंपल सा तरीका होता है, सिंपल सी कहानी होती है, ठीक है। दूसरी बात, इन कोल्ड कंट्रीज जिसकी मैं बात कर रहा था अभी, ठीक है, एक क्वेश्चन देखो कितना प्यारा बन सकता है। In the cold countries water pipe sometime burst because pipe contract, water expands on freezing, water freezes, pressure increases. When water freezes, pressure increases. When water freezes, it takes heat from the pipes. Okay, water expands on freezing बच्चा, water expands on freezing. तो जब वाटर आपका एक्सपैंड करता है फ्रीज होने पर, तो वो क्या करेगा, it will create more pressure, और जिसकी वजह से आपके पाइप क्या कर जाएंगे सर, बर्स्ट कर जाएंगे। So that is the simple सा फंडा, ये आपका करेक्ट एक्सप्लेनेशन होगा पाइप के बर्स्ट होने का, तो इसे आप ध्यान रखना। चलिए फटाफट से पेंडुलम के बारे में बात करनी थी बच्चा, लेकिन अब पेंडुलम के बारे में कल के लेक्चर में चर्चा करेंगे क्योंकि आज वक्त इजाजत नहीं देगा। पेंडुलम और बॉयंट फोर्स का कैसे वेरिएशन होता है बच्चा, तो विल डिस्कस कल। थर्मल स्ट्रेसेस पढ़ेंगे, उसके साथ हम इन चीजों को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। वन मोर थिंग बच्चा, Unacademy subscription, do not forget to subscribe बच्चा। अगर आप अपने सपने की जिंदगी जीना चाहते हैं तो आप फटाफट से प्लस को एक्सप्लोर कर लीजिए। ईयर जो 2021 के यहाँ पर गैंग मेंबर्स है बच्चा, you can go with the 1 year subscription, and 2022 वाले जो हैं बच्चा, I would like to suggest यहाँ पर 2 ईयर का Subscription. और अगर आप डिफरेंस देखेंगे बच्चा, 27,000 फॉर 1 ईयर, ठीक है, 1 ईयर का 27,000 है और 32,400 is for 2 year. मात्र और मात्र 5,000 रुपए से भी कम में आपको 2 साल मिल रहा है। If you apply code MSLIVE बच्चा, अप्लाई करना ना भूलना, तो आपको 32,400 में मिल जाता है पूरा कितना बच्चा, 2 साल का Subscription, जिससे आप क्वालिटी एजुकेशन घर बैठे एक्सेस कर पाते हैं, कंट्री के टॉप एजुकेटर से सीख पाते हैं। टाइमिंग्स आपको बताइए बच्चा। So let's crack it, and before that use code MSLIVE, इसका ध्यान रखना। एक और चीज, क्रैक करने के लिए Unacademy NEET के परिवार का हिस्सा बनना बहुत जरूरी है। Sister channel also J N foundation. So ये लाल वाला बटन दबा दो बच्चा, तहस नहस कर दो, साथ ही साथ बेल आइकन को हिट कर दो, हैशटैग neet live daily के साथ सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर कर देना बच्चा, ताकि घर बैठे बहुत सारे बच्चे क्वालिटी कंटेंट को एक्सेस कर सके। राइट जी, so bye bye Ruhi, bye Jibran, bye Virendra, bye Shwet Antariksh, bye Srishti, bye Sultana, bye Junaid, bye bye Archan, bye Sana, bye Ruhi, bye Archan, everyone. ठीक है जी, चलिए bye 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 Delight, bye bye Rabia. चलिए जी, so thank you so much guys, love you all, all the very best and thank you so much. आप लोगों ने जितनी प्यार और शांति से सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। एज यूजुअल वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप सभी लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का इंतजार रहेगा, पढ़कर रिप्लाई जरूर मिलेगा, सो आप उसका जरूर मान रखें। चलिए जी, so love you all, all the very best and thank you so much बच्चा। पढ़ाई करते रहे, मचाते रहें और अपने सपने की जिंदगी को जीना है, सफेद कोट लाना है, स्टेथोस्कोप पहनना है बच्चा। ठीक है जी, बहुत बढ़िया, बाय बाय गाइस।